दोस्तो अपसे पहले क्या होता था अगर आपको कोई selfie centric smartphone चाहिए तो आपको OPPO या Vivo की तरफ जाना पड़ता था अब उनमें आपको selfie तो अच्छी मिलती है no doubt लेकिन selfie के इलावा phone में और कुछ भी नहीं मिलता MediaTek का आपको processor दे दिया जाता है और RAM और storage में भी आपको compromise करना पड़ता है लेकिन दोस्तो अब game बिल्कुल change हो चुका है आज की date में अगर आपको कोई selfie centric smartphone चाहिए तो आपको selfie तो अच्छी मिलेगी ही साथ में phone की जो बाकी specifications हैं उनके साथ भी आपको compromise नहीं करना पड़ेगा अभी recently Infix ने एक new smartphone launch किया है Infix Hot S3 जो ये phone है इसमें कुछ ऐसी बाते हैं कि कुछ लोग हो सकता है Redmi 5 की जगा पे भी इसे लेना पसंद करेंगे इस वीडियो में मैं आपको कुछ points बताऊंगा कि क्यों आपको Redmi 5 लेना चाहिए Infix Hot S3 की जगा पे और किन मामलों में Infix Hot S3 best है बागी ये वीडियो देखने के बाद आप मुझे comments में बताना कि आप इन दोनों में से कौन सा phone लेना पसंद करोगे अगर आपको ये वीडियो बसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ आप चैनलों को सब्स्राइब भी कर सकते हैं साथ में बैल आइकन भी दबा जेना ताकि आपको न्यू वीडियो की notification मिलती रहे चलिए स्टार्ट करते हैं देखो जो Infinix Hot S3 है इसके आपको दो वेरियंट मिलते हैं 3GB RAM 32GB इंटरलने स्टोरज के लिए आपको पे करने होंगे 8999 और 4GB RAM 64GB स्टोरज वाला वेरियंट आपको मिलेगा 10999 में और जो Redmi 5 का 3GB RAM 32GB स्टोरज वाला वेरियंट है उसका प्राइज भी 8-9000 के आसपास ही होगा इन दोनों स्मार्टफोन की अपनी अपनी advantages और disadvantages है सबसे पहला point आता है build quality अब build quality के मामले में बिना किसी doubt के Redmi 5 ही winner है build quality infamous hot S3 की भी अच्छी है लेकिन वो metal build के साथ नहीं आता वो आता है polycarbonate के साथ जबकि Redmi 5 में आपको metal build मिलती है जैसे कि आपको Redmi 4 में भी दी गई थी तो build quality के मामले में Redmi 5 ही best है और जो display है वो आपको दोनों में ही same मिलता है 18-9 aspect ratio के साथ HD plus display है और जो screen size है वो भी दोनों का almost same है सबसे बड़ा आपको फर्क देखने को मिलेगा वो मिलेगा इसके camera में infamous hot S3 में आपको rear camera मिलता है 30MP का diol tone LED flash के साथ और front camera आपको मिलता है 20MP का और front side पे भी आपको diol tone LED flash दी गई है अपरचर आपको मिलता है front और rear दोनों के लिए F2.0 और Redmi 5 के में बात करूँ तो इसमें आपको rear camera मिलता है 12MP का और front camera 5MP अब flash तो आपको इसमें भी दी गई है front side पे लेकिन वो soft LED flash है उतनी powerful नहीं है जितनी के आपको मिलती है Infinix Hot S3 की और aperture आपको इसमें दिया गया है F2.2 front और rear दोनों के लिए अब camera तो Infinix Hot S3 का ही best है Redmi 5 के comparison में Redmi 5 का front camera अच्छा नहीं है और ना ही आपको इसमें portrait mode का option मिलता है Infinix Hot S3 में आप front camera यूज़ करके background blur वाले shorts भी ले सकते हो हाला कि यह जो feature है यह software के level पे काम करता है लेकिन आपको इसमें option मिलता है जो की price के हिसाब से बहुत ही अच्छा perform करता है और उपर से आपको इसमें aperture भी कम दिया गया है तो low light performance भी उसमें आपको better मिलेगी Redmi 5 के comparison में तो अगर camera आपकी priority है तो ऐसे में Infinix Hot S3 आपके लिए best रहेगा Redmi 5 की जगा पे और अगर आपको battery भी बड़ी चाहिए तो ऐसे में भी आपको Infinix Hot S3 चूज करना होगा विगि उसमें आपको मिलती है 4000 mAh की battery और Redmi 5 आता है 3300 mAh की battery के साथ मलब तीन ऐसे points हैं जो Infinix Hot S3 को Redmi 5 से better बनाते हैं फर्स्ट पॉइंट है camera सेकिंड पॉइंट है battery और थर्ड पॉइंट है कि इसमें आपको microSD card के लिए dedicated slot मिलता है अब dual SIM के साथ इसमें SD card भी यूज कर पाओगे Redmi 5 आता है hybrid SIM slot के साथ या तो आप इसमें dual SIM लगा पाओगे या XCMAC HD card तो यह थे reasons to buy Infinix Hot S3 अब हम बात करेंगे कि किन मामलों में Redmi 5 best है Infinix Hot S3 के comparison में Redmi 5 के पास भी 3 points है जिनकी वाइसे काफी लोग यही लेना पसंद करेंगे फर्स्ट पॉइंट है build quality सेकिंड पॉइंट है user interface इसमें आपको MIUI 9 मिलता है जिसको यूज करने का आपको बहुत ही अच्छा experience होगा अगर आप इसे compare करोगे Infinix के user interface से थर्ड और सबसे बड़ा point है performance Redmi 5 में आपको Qualcomm Snapdragon 450 मिलता है तो day-to-day performance तो आपको अच्छी मिलेगी ही साथ में आपको gaming का भी बहुत अच्छा experience होगा और Infinix Hot S3 में आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 430 जो की थोड़ा पुराना processor है Redmi 3S में भी हमें यह processor मिलता था day-to-day use में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आईगी इसके साथ लेकिन जब आप heavy gaming करोगे high graphics mode पे तो आपको थोड़े से frame drops देखने को मिल सकते हैं medium graphics पे कोई भी problem नहीं आईगी आपको बागी native video cooling का option आपको दोनों में ही मिलता है अगर आप GOC में use करते हो तो आप direct dialer से ही video call कर पाओगे और सभी basic sensors भी आपको दोनों में दिये गए हैं जैसे कि gyroscope, compass, ambient light, screens पे आप देश सकते हैं आपको दोनों में दिये गए हैं इसके इलावा जो IR व्राष्टर है वो आपको Redmi 5 में तो मिलता है लेकिन इंफिनिक होट S3 में नहीं मिलता और fingerprint scanner आपको दोनों में ही back side पे मिलता है और जहां तक बात है software की तो इंफिनिक होट S3 में आपको out of the box Android Oreo मिलता है और Redmi 5 चल रहा है Android Nougat पे कुछ नहीं बात Redmi 5 में भी आपको Android Oreo का update मिल जाएगा तो ये package मिलता है आपको बहुत ही easy है आपके लिए decide करना कि आपको इनमें से कौन सा phone लेना है दिखो अगर आपकी priority है camera और battery तो ऐसे में इंफिनिक होट S3 आपके लिए best है और अगर आपकी priority है high performance, high level की gaming भी आप करते हैं तो ऐसे में आपको Redmi 5 में gaming का experience ज्यादा अच्छा होगा बागी दोस्तों अगर आप Oppo या Vivo का phone चूज कर रहे हो इस price पे तो आपके लिए Infinix Hot S3 बहुत ही अच्छा option है इन दोनों phone का link मैं आपको description में दे दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हैं आप मुझे comments में बताना कि आपको कैसा लगा Infinix Hot S3 और आप इन दोनों में से कौन सा phone लेना पसंद करोगे और क्यों उमीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ help मिली होगी अगर आपको इस वीडियो पिसंद आईए तो वीडियो को like और share करना मत भूलिएगा और अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो कर लिजेगो कि मैं आपके लोग भी interesting वीडियो लाने वाला हूँ थैंक्स पर वोचिंग इस वीडियो